Welcome to neetika study point. इस वीडियो में हम देखेंगे कि डायरिया क्या है और डायरिया क्यों होता है। सबसे पहले समझते हैं कि डायरिया क्या है। डायरिया को हिंदी में दस्त भी कहते हैं। यह डाइजेस्टिव सिस्टम से संबंधित एक डिसऑर्डर है। यह समस्या होने पर स्टूल पानी की तरह पतला होता है। इंटेस्टाइन से संबंधित यह रोग मुख्य रूप से रोटोवायरस के कारण होता है। यह साल्मोनेला या एस्चेरिचिया कोलाई जैसे बैक्टीरिया के कारण भी हो सकता है। इसके अलावा हार्मोनल डिसऑर्डर, इंटेस्टाइन में सूजन और कुछ मेडिसिन के सेवन से भी हो सकता है। यदि आप प्रॉपर हाइजीन बनाए रखने के साथ ही स्ट्रीट फूड खाने से बचें और साफ स्वच्छ पानी पिएं तो वायरस और बैक्टीरिया के कारण होने वाले डायरिया को रोका जा सकता है। टाइप्स ऑफ डायरिया। डायरिया को मुख्यतः तीन भागों में बांटा जा सकता है। पहला है acute diarrhoea. यह डायरिया का सबसे कॉमन टाइप है, जिसमें काफ़ी लूज और पानी जैसा पतला स्टूल होता है। परसिस्टेंट डायरिया, लगातार होने वाला डायरिया। इस तरह का दस्त दो से चार सप्ताह तक रहता है। chronic diarrhoea, इस तरह का डायरिया चार सप्ताह से अधिक समय तक आपको परेशान कर सकता है। डायरिया के कारण, कॉज ऑफ डायरिया। डायरिया होने का मुख्य कारण वायरस या बैक्टीरियल इन्फेक्शन होता है। हालांकि डायरिया होने के कई अन्य कारण भी हो सकते हैं। Inflammatory bowel disease IBD. IBD intestine में होने वाली एक प्रॉब्लम है, जिसमें स्टूल में खून आना जैसे डायरिया के लक्षण पैदा कर सकता है। इन्फ्लेमेटरी बाउल डिसीज़ के कारण आपकी लार्ज इंटेस्टाइन और रेक्टम के सबसे भीतरी लाइनिंग में अल्सर का कारण बनती है। मेडिसिन, कई तरह के एंटीबायोटिक के सेवन से भी डायरिया हो सकता है। थर्ड नंबर पर है हार्मोनल डिसऑर्डर। हार्मोन से संबंधित किसी भी तरह की समस्या होने पर इनरेगुलर बाउल मूवमेंट और अन्य डायरिया के लक्षण नज़र आ सकते हैं। उदाहरण के तौर पर जिन लोगों को एडिसन रोग होता है उनमें हार्मोन स्टेरॉइड का लेवल अपर्याप्त होता है। ऐसे में इन्हें डायरिया होने की संभावना अधिक रहती है। डायरिया के लक्षण, symptoms ऑफ डायरिया, पेट में मरोड़, लूज मोशन, सूजन, डिहाइड्रेशन, बुखार, मल में खून आना। डायग्नोसिस ऑफ डायरिया। डायरिया होने पर निदान के लिए मेडिकल टेस्ट की ज़रूरत नहीं पड़ती। इस समस्या को इसके लक्षण के जरिए ही बहुत आसानी से पहचाना जा सकता है। हालांकि कुछ टेस्ट के जरिए डायरिया होने के मुख्य कारण का पता लगाया जाता है। ये टेस्ट इस प्रकार हैं। फास्टिंग ब्लड टेस्ट के जरिए यह पता लगाने की कोशिश की जाती है कि कहीं आपको फूड इंटॉलरेंस या एलर्जी के कारण तो यह समस्या नहीं हो रही। इंटेस्टाइन में सूजन, इन्फ्लामेशन को देखने के लिए इमेजिंग टेस्ट की जाती है, खासकर उन लोगों में जिनकी स्थिति गंभीर या क्रोनिक है। बैक्टीरियल पैरासाइट की जांच के लिए स्टूल या यूरिन टेस्ट की जाती है।
Treatment of diarrhoea. Diarrhoea का इलाज आपकी स्थिति की गंभीरता, डिहाइड्रेशन, एज, मेडिकल हिस्ट्री और अन्य फैक्टर पर डिपेंड करता है। आमतौर पर डायरिया से जल्दी उभरने के लिए फ्लूइड रिप्लेसमेंट की आवश्यकता होती है। इसके लिए आपको अधिक से अधिक लिक्विड पदार्थ जैसे पानी, जूस लेने चाहिए। अधिक गंभीर मामलों में इंट्रावेनस इंजेक्शन के जरिए लिक्विड पदार्थ को शरीर में पहुंचाया जाता है। दवाओं के जरिए बाउल मूवमेंट को कंट्रोल करने की कोशिश की जाती है। यदि डायरिया बैक्टीरियल के कारण हुआ है तो डॉक्टर एंटीबायोटिक खाने के लिए दे सकते हैं। यदि यह पाचन से संबंधित किसी समस्या के कारण हो रहा है तो इलाज भी उसी आधार पर तय किया जाएगा। सन ऑफ डायरिया। कई ऐसे फैक्टर हैं जिससे डायरिया होने की संभावना बढ़ जाती है। हालांकि कुछ उपाय को अपनाकर आप इस इन्फेक्शन से खुद को बचाए रख सकते हैं। गुड हाइजीन, टॉयलेट आने के बाद अपने हाथों को 20 सेकंड तक साबुन और पानी से धोएं। इसके अलावा खाना बनाने और खाना खाने से पहले और बाद में अपने हाथों को साफ करना कभी ना भूलें। टीका लगवाएं। डायरिया होने का मुख्य कारण है रोटोवायरस। रोटोवायरस वैक्सीन के जरिए डायरिया से बचा जा सकता है। यह वैक्सीन विभिन्न खुराकों में बच्चों को दिया जाता है। भोजन को सही तरीके से स्टोर करें। बचे हुए भोजन और अन्य खाने पीने की चीज़ों को फ्रिज में रखें। खाने और पकाने से पहले कच्चे फलों और सब्जी को अच्छी तरह से पानी से धोएं। ऐसे कोई भी चीज़ ना खाएं जो कि ख़राब हो गई है। यह संक्रमण से बचने के लिए इन सभी फूड सेफ्टी के उपाय को हमेशा फॉलो करें। स्ट्रीट फूड और नल का पानी बैक्टीरिया का मुख्य सेंटर होता है। बाहर खाने जा रहे हैं तो किसी अच्छे फूड जॉइंट्स में ही जाएं। यात्रा के दौरान बॉटल का ही पानी पिएं। घर पर वाटर प्यूरीफाई का इस्तेमाल करें। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.